Hello everyone, welcome back to krstudyadda. तो कैसे हैं आप लोग? I hope you are are doing great. और क्या है कि एक नई अपडेट अभी अभी अपडेट हुई थी कुछ टाइम पहले, या या बात करूँ कि आज के न्यूज़पेपर में ही आई हुई थी, बट ये मुझे इंपॉर्टेंट लगी आप लोगों के लिए, इसलिए मैंने सोचा थोड़ा सा छोटा सा एक अपडेट दे दिया जाए। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं, इसमें लिखा हुआ है कोल इंडिया अब कठिन होगी कर्मी से अधिकारी बनने की राय। कोल इंडिया की तरफ से कुछ चीज़ों में बदलाव किया गया है, जिसके कारण से अगर आप नॉर्मल एक कोल कर्मी हैं तो उसमें से अधिकारी बनने तक की जो प्रोसीजर होती है अब वो काफ़ी कठिन होने वाली है। क्या है मामला, उस चीज़ के बारे में एक बार अपन डीपली देख लेते हैं। तो ये धनबाद न्यूज़पेपर, जो धनबाद में निकला हुआ न्यूज़पेपर, उसमें ये खबर आई है कि कोल कर्मचारियों के कोल अधिकारी बनने की राय अब कठिन होने जा रही है। कोल इंडिया गैर अधिकारी कर्मियों के अधिकारी बनने के लिए निर्धारित कैडर स्कीम में बदलाव करने जा रही है। इसके लिए 11 मई को बैठक होगी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होने वाले इस बैठक में कोल इंडिया के चेयरमैन, निर्देशक, तकनीकी निर्देशक, कार्मिक एवं जनरल टीम के जो नेम्स है वो यहाँ पर दिए हुए हैं कि कौन-कौन यहाँ पे शामिल होगा। तो टोटली मतलब यहाँ पे ये बोला गया है कि कल 11 मई को कल बैठक होगी और इसके बारे में आगे चर्चा की जाएगी कि क्या-क्या मामलों में चेंज आना, क्या है मामला वो भी एक बार शॉर्ट में जान लेते हैं। पूर्व में क्या था, कर्मचारी से अधिकारी बनने के लिए विभिन्न कैडर के लिए अलग-अलग अनुभव की ज़रूरत होती थी। जैसे कार्मिक कैडर के लिए 3 साल के अनुभव की ज़रूरत होती थी। नए प्रस्ताव के मुताबिक अब 15 साल का अनुभव होना चाहिए। मतलब जो प्रमोशन पहले 3 साल में मिलता था अब वो 15 साल में मिलेगा। और भी काफ़ी कुछ इसमें चीज़ें हैं जो यहाँ पर लिखा हुआ है कि आपके एस सी आर भी एक्सेलेंट होने चाहिए। तकनीकी कर्मियों को जो डिप्लोमा होल्डर है उनके लिए 18 डिग्री वालों के लिए 15 साल का अनुभव होना चाहिए। लिखित परीक्षा में यहाँ पे कुछ मार्क्स का भी दिया गया है कि 100 में से 40 नंबर लाना होगा जिनकी सीधी बहाली हुई है, और उन्हें 5 साल गैर अधिकारी वर्ग में काम का अनुभव होना चाहिए। और सेकंड लिखा हुआ है लिखित परीक्षा में 100 में से 70 मार्क्स लाने होंगे। एक कर्मी के मुताबिक कोल इंडिया पहले ही कर्मचारी से अधिकारी बनने के कोटे में कटौती कर चुकी है। अगर ये जो अभी जो प्रस्ताव है अगर ये लागू होते हैं तो कर्मी से अधिकारी बनने का जो रास्ता वो लगभग बंद हो जाएगा, क्योंकि जो चीज़ें 3 साल में होने वाली थी वो 15 साल और 18 साल दे दिया गया है, तो इसमें काफ़ी दिक्कत आ सकती है। कल की बैठक के बाद अपन देखते हैं क्या रिजल्ट निकल के आता है, क्या चीज़ें इसमें जो कंक्लूज़न में आती हैं वो क्या होती हैं, उसके बारे में जो भी अपडेट होगी तो वह मैं आपको ज़रूर दूंगी। तो ये थी एक छोटी सी अपडेट, I hope आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगी। जो भी यहाँ पे जॉब करना चाहते हैं, जो जॉब कर रहे हैं या जिनका सिलेक्शन हुआ है, उन सब लोगों के लिए जो भी अपडेट है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए जल्दी से जल्दी से शेयर कर दीजिए सारे दोस्तों के साथ, ताकि सब लोगों के पास ये अपडेट पहुँच सके। और जिन लोगों ने अभी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि जो भी नेक्स्ट अपडेट होगी तो वो आपको जल्दी से जल्दी मिल जाएगी। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.